नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं Master Video Official और अभी हम eduteria का जो बिहार करंट अफेयर का बुक आया है, स्पेशल ये बिहार के लिए ही है, तो ये मेनली आपको BPSC में भी काम देगा, आगे सीडीपीओ है और एसएससी सीजीएल का भी है, उसमें भी आपको हेल्प करेगा। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। कुल इसमें 10 सेट दिया गया है और प्रत्येक सेट में 50 प्रश्न है, यानी 500 प्रश्न है। इसी वीडियो में पूरा कंप्लीट हो जाएगा। वीडियो को ध्यान से एक दो बार देख लीजिएगा, डेफिनेटली आपको हेल्प करेगा। पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? यहाँ पे दो कथन दिया गया है। पहला है कि बिहार के मधुबनी जिले के जगदीश प्रसाद मंडल को मैथिली भाषा के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार 2021 दिया गया। मैथिली भाषा के लिए जगदीश प्रसाद मंडल को, ये सही है। उनको यह पुरस्कार उनके उपन्यास पंगु के लिए दिया गया। पंगु, तो यहाँ पे दोनों कथन सही है। पंगु के लेखक कौन हो गए? जगदीश प्रसाद मंडल। ऐसे ही प्रश्न आ जाएगा कि प्रसिद्ध पुस्तक पंगु या उपन्यास पंगु, उसके लेखक कौन है? तो जगदीश प्रसाद मंडल। बिहार सरकार द्वारा किस वर्ष तक विद्यालय शिक्षा में शत प्रतिशत सकल नामांकन अनुपात हासिल करने का लक्ष्य रखा है? यह है 2030 तक। 2030 तक। साथ ही जो पंच अमृत जो कोप 26 हुआ उसमें पांच अमृत मोदी जी के द्वारा दिया गया, तो उसमें 4 का टारगेट जो है वो 2030 तक है और एक पांचवा जो था उसका टारगेट 2070 तक था, जिसमें 2070 तक नेट कार्बन एमिशन जो है जी-, जीरो कर लेगा वो था। तो आसानी से आप उस पर टिक कर पाओगे अगर आपको ये ध्यान रहेगा तो। बिहार बजट 2022-23 के अनुसार राज्य के कितने शहरों को मॉडल टाउन के रूप में विकसित किया जाएगा? मॉडल टाउन के रूप में विकसित किया जाएगा 6 शहरों को, जिसमें मुजफ्फरपुर, बिहार शरीफ, मुंगेर, सुपौल, बोधगया और राजगीर है। मुजफ्फरपुर, बिहार शरीफ, मुंगेर, सुपौल, बोधगया और Rajgir. National crime record bureau द्वारा जारी वर्ष 2020 के आंकड़ों के अनुसार देश में अपराध के मामले में बिहार का स्थान कौन सा है? बिहार है 25वें नंबर पे क्राइम के मामले में। ये 2020 का डाटा है। बजट 2022-23 के अनुसार बिहार में पहले चरण के अंतर्गत किन 3 जिले में मेगा स्किल सेंटर खोला जाएगा? मेगा स्किल सेंटर खुलेगा पटना, नालंदा और दरभंगा में। पटना, नालंदा और दरभंगा। दरभंगा में सोलर पैनल भी लगाया जाएगा, जो कि काफ़ी न्यूज़ में है सोलर पैनल के लिए। हाल ही में सोलर पैनल मतलब ऐसा नहीं कि एक खंभा गाड़ेगा और पैनल लग जाएगा, ऐसा नहीं होगा। न-, जो वहाँ पे तालाब है ना, मेनली स्टेशन के बगल में जो तालाब है रेलवे स्टेशन, उस पे तैरता हुआ सोलर पैनल लगेगा, तो इसीलिए वो काफ़ी न्यूज़ में है। हाल ही में बिहार के नए सूचना आयुक्त कौन बने हैं? बिहार के सूचना आयुक्त कौन है? दो होते हैं सूचना आयुक्त बिहार में भी, तो फूलचंद्र चौधरी और त्रिपुरारी शरण है। फूलचंद्र चौधरी और त्रिपुरारी शरण, ऑप्शन नंबर डी। मुख्य सूचना आयुक्त कौन है? कमेंट बॉक्स में बताइएगा। तो मुख्य सूचना आयुक्त हाल ही में किस राजस्थानी लेखक को हम यहाँ थे उपन्यास के लिए बिहारी पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया? बिहारी पुरस्कार 2021 मिला मधु कांकरिया को। मधु कांकरिया। किसान आंदोलन के जनक स्वामी सहजानंद सरस्वती की कौन सी जयंती मनाई गई? स्वामी सहजानंद सरस्वती, इनकी 133वीं जयंती मनाई गई। 133वीं। मार्च 2022 में पटना ज्ञान भवन में संपन्न हुए वसंतोत्सव महिला उद्यमी मेले में किस महिला को सफल उद्यमी का पहला पुरस्कार दिया गया? सफल उद्यमी का पहला पुरस्कार मिला वहीदा अहमद। वहीदा अहमद। पटना में आयोजित राज्य स्तरीय डाक टिकट प्रदर्शनी बिहार बिहार डिजीपेक्स 2022 में बिहार के किस प्रसिद्ध जीआई टैग उत्पादन पर विशेष आवरण का विमोचन किया गया? यह है मगही पान। याद रखिएगा, मगही पान को जीआई टैग कहाँ से मिला? बिहार का है, ठीक ना, जैसे मधुबनी पेंटिंग बिहार का है। मुंबई के नेहरू और जर्दालू आम भी बिहार का है, इसको भी याद रखिएगा। मुंबई के नेहरू सेंटर में आयोजित एग्रो और वर्ल्ड जैविक एक्सपो 2022 में किस राज्य के जैविक उत्पादों को विशिष्ट पुरस्कार प्रदान किया गया? विशिष्ट पुरस्कार मिला है बिहार को। बिहार। कर्नाटक के मंगलोर में खोली गई सड़सठवीं सीनियर राष्ट्रीय वर्ल्ड बैडमिंटन चैंपियनशिप में बिहार का कौन सा स्थान रहा? बिहार रहा तीसरे नंबर पर। बिहार तीसरे नंबर पर। बिहार की पहली नदी जोड़ो परियोजना के तहत 2022 में किन दो नदियों को जोड़ा जाएगा? बूढ़ी गंडक और बागमती। बूढ़ी गंडक और बागमती। अप्रैल 2021 से जनवरी 2022 के बीच निर्यात के मामले में बीच सभी राज्यों की सूची में बिहार को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? बिहार को मिला है बाईसवां स्थान, बाईसवां। पटना नगर निगम द्वारा निःशुल्क पार्किंग सुविधा उपलब्ध कराने के लिए किस ऐप को लॉन्च किया गया है? निःशुल्क पार्किंग सुविधा, स्वच्छता ऐप। स्वच्छता ऐप। वाणिज्य मंत्रालय द्वारा जारी सूची के मुताबिक बिहार के सबसे ज़्यादा निर्यात करने वाले जिले में शीर्ष स्थान पर कौन सा है? निर्यात मामले में बेगूसराय टॉप पर है, बेगूसराय। बिहार देश का कौन सा राज्य होगा जहां लोगों को डिजि डिजिटलाइज्ड भूमि संबंधी दस्तावेज को घर पर ही हासिल करने की सुविधा मिलेगी? ये होगा पहला, ऐसा पहला option number A. Sample registration survey द्वारा हाल ही में जारी रिपोर्ट के अनुसार 2017-18 में बिहार की मातृ मातृ मृत्यु दर क्या थी? मातृ मृत्यु दर था 130, 130 पर लाख पे था, एक लाख पे 130। सैंपल सैंपल रजिस्ट्रेशन सर्वे के रिपोर्ट के अनुसार बिहार में शिशु मृत्यु दर 2019 में प्रति 1000 जीवित बच्चों पर कितना था? तो यह है उनतीस, उनतीस। हाल ही में समाज सेवी अमित कुमार पासवान को 2022 का भीमराव अंबेडकर राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया। वो बिहार के किस जिले से हैं जिन्हें भीमराव अंबेडकर दिया गया अमित कुमार पासवान को? ये हैं नालंदा से। नालंदा। बिहार राज्य के जल संसाधन विभाग के राज्य के तटबंधों और नदियों से संबंधित आंकड़े के बेहतर प्रबंधन के लिए एक नया सिस्टम विकसित किया गया, जिसे क्या नाम दिया गया है? जिसे नाम दिया गया Beams. Beams. Miss Trans Queen India की ब्रांड एम्बेसडर बनने वाली भारत की पहली ट्रांसजेंडर कौन बनी है? नव्या सिंह। नव्या सिंह। मधुबनी जिले के किसी व्यक्ति को अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन ने कोविड नाइन्टीन रिस्पॉन्स कोऑर्डिनेटर नियुक्त किया है। कोऑर्डिनेटर नियुक्त किया गया है इस बार आशीष कुमार झा को। आशीष कुमार झा। मनोहर कुमार को बिहार चेंज मेकर अवार्ड 2022 से सम्मानित किया गया। वो भारत के किस जिले के निवासी हैं? वो है भोजपुर के निवासी। भोजपुर। नशा मुक्त बिहार को बढ़ावा देने के लिए हाफ मैराथन का आयोजन किस जिले में किया गया? हाफ मैराथन का आयोजन किया गया है पटना में। पटना। किस इंजीनियरिंग संस्थान ने देश की पहली बार सूटकेस इन्वर्टर विकसित किया? सूटकेस इन्वर्टर विकसित किया है आईआईटी पटना। आईआईटी पटना। जीएसआई की रिपोर्ट के आधार पर ही सरकार के अनुसार देश का 44% सेना बिहार के किस जिले में है, जहां 223 मिलियन टन स्वर्ण भंडार होने का अनुमान है? 223 मिलियन टन स्वर्ण होने का अनुमान लगा है, तो ये जमुई में है। जमुई। खबरों में रहा ओढ़नी डैम बिहार के किस जिले में स्थित है? ओढ़नी डैम है बांका में। बांका ओढ़नी डैम। कोसी नदी के किनारे स्थित गुबारी डी अपने दामन में हजारों साल पहले का पुरातात्विक अवशेष समेटे हुआ है। यह किस जिले में स्थित है? कोसी के बगल में है, यह भागलपुर में। भागलपुर। राज्य के पर्यटन को बढ़ावा देने के उद्देश्य से किस जिले में स्थित मंदार पर्वत को 50 करोड़ की लागत से मोर अभ्यारण्य क्षेत्र बनाने की पहल शुरू की गई है? मोर अभ्यारण्य क्षेत्र ये बन रहा बांका में। बांका। यहाँ पे कौन सा कथन सत्य दिया गया है? सारे कथन सही है कि कैबिनेट की मंजूरी के बाद बिहार में कुल नगर निकाय की संख्या दो सौ तिरसठ हो गया, दो सौ तिरसठ। इसके बाद बिहार में नगर निगमों की संख्या 19 हो गई है और नगर परिषद जो है वो नवासी है, जबकि नगर पंचायत 155 है, नगर पंचायत 155। बिहार में पुलिस, बिहार में पुलिस, एम्बुलेंस और फायर ब्रिगेड के लिए एक इमरजेंसी नंबर जारी किया गया है। यह नंबर कौन सा है? 112, 112।
बिहार के किस सदर अस्पताल में राज्य का पहला डीएनवी प्रशिक्षण संस्थान खोला जाएगा? डीएनवी प्रशिक्षण संस्थान ये खोला जाएगा मोतिहारी सदर अस्पताल में, मोतिहारी सदर अस्पताल। न्यायमूर्ति संजीव प्रकाश वर्मा ने पटना हाई कोर्ट के जज के रूप में शपथ लिया। इनके बारे में कौन सा कथन सत्य है? संजीव प्रकाश वर्मा नाम काफ़ी इंपॉर्टेंट है, संजीव प्रकाश वर्मा का सारे कथन सही है कि वे राजस्थान हाईकोर्ट से स्थानांतरित होकर पटना हाईकोर्ट आए हुए हैं। इनके पद धारण के बाद पटना हाईकोर्ट में जजों की संख्या 26 हो गई है, जबकि स्वीकृत पदों की संख्या तिरपन है। वर्तमान में पटना हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश न्यायमूर्ति कौन है? मुख्य न्यायाधीश कौन है? न्यायमूर्ति संजय करोल। संजय करोल। आंसर यहाँ पे डी होगा। किस राज्य सरकार ने घोषणा की कि सरकारी भवनों के निर्माण में फ्लाई एश से बनी ईंटों का उपयोग किया जाएगा? फ्लाई एश से बनी ईंटों का उपयोग होगा बिहार में। बिहार। 9 जनवरी को पटना कॉलेज का कौन सा स्थापना दिवस मनाया गया? पटना कॉलेज का ये था 160वां स्थापना दिवस, 160। राज्य सरकार ने बिहार नगरपालिका अध्यादेश 2022 अधिसूचित कर नगर निकायों में महापौर, उप महापौर या अध्यक्ष उपाध्यक्ष के निर्वाचन की नई प्रणाली लागू की है। इसके तहत इनका चुनाव अब किनके द्वारा किया जाएगा? इनका चुनाव होगा जनता के द्वारा प्रत्यक्ष रूप से, जनता के द्वारा प्रत्यक्ष रूप से। बिहार के किस जिले में रेल सुरंग ईमान रेल सुरंग का निर्माण किया जा रहा है? रेल सुरंग का निर्माण ये किया जा रहा मुंगेर में, मुंगेर। सरकारी औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान को सेंटर ऑफ एक्सीलेंस के रूप में विकसित करने के लिए बिहार सरकार ने किस संस्था के साथ समझौता किया है? बिहार ने किया है टाटा टेक के साथ, टाटा टेक। बिहार के समस्तीपुर जिले से संबंधित किस योग्य प्रशिक्षण को राष्ट्रीय प्रेरणा दूत पुरस्कार से सम्मानित किया गया? राष्ट्रीय प्रेरणा दूत पुरस्कार मिला है मोनालिसा सिंह को, मोनालिसा सिंह। बिहार सरकार ने किस तिथि को शहीद दिवस के रूप में मनाने का फैसला लिया है? शहीद दिवस 15 फरवरी को, 15 फरवरी। बिहार के किस जिले में सुखेत मॉडल, जो कि गोबर के बदले गैस योजना है, इस पर आधारित डाक टिकट जारी किया गया है मधुबनी में, Madhubani, option number B. Bihar के किस जिले में स्थित साइक्लोपियन दीवार को यूनेस्को हेरिटेज साइट में शामिल करने पर विचार किया जा रहा है? तो ये होगा नालंदा का, नालंदा। वर्तमान में कितना है यूनेस्को हेरिटेज साइट? 40 है भारत में, 40। बिहार से चोरी हुई 1200 वर्ष पुरानी भगवान अवलोकितेश्वर यानी भगवान बुद्ध की मूर्ति को किस देश से वापस लाने का निर्णय लिया गया है? तो ये वापस होगा इटली से, इटली से। और एक कनाडा से अन्नपूर्णा की मूर्ति वापस होगा कहाँ पे? उत्तर प्रदेश में। तो दोनों याद रखिएगा। बिहार संग्रहालय का महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया है? बिहार संग्रहालय का महानिदेशक अंजनी कुमार सिंह। अंजनी कुमार सिंह। किस जिले में वनावरण का प्रतिशत सबसे कम है? बिहार के किस जिले में वनावरण सबसे कम है? शेखपुरा में, शेखपुरा।
बिहार का वित्तीय वर्ष 2022-23 का कुल व्यय बजट का अनुमान कितना है? कुल व्यय बजट है दो लाख सैंतीस हज़ार छः सौ इक्यानवे, दो लाख सैंतीस हज़ार छः सौ इक्यानवे दशमलव एक नौ करोड़ रुपया। बिहार आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 के अनुसार 2020-21 में बिहार का सकल राज्य घरेलू उत्पाद वर्तमान मूल्य पर कितना रहा था? ये रहा था छः सौ अठारह दशमलव छः तीन करोड़, छः सौ अठारह। बिहार आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 के अनुसार बिहार के किस जिले में वर्ष 2019-22 में प्रति व्यक्ति सकल घरेलू जो उत्पाद है वो सबसे कम था? ये सबसे कम था शिवहर में, शिवहर। आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 के अनुसार वर्ष 2020-21 में राज्य में खाद्यान्नों का कुल उत्पादन कितना था? राज्य में खाद्यान्नों का उत्पादन सत्रह दशमलव नौ पाँच, सत्रह दशमलव नौ पाँच लाख टन। बिहार का पहला एवं देश का दूसरा वानिकी कॉलेज किस जिले में बनाया जा रहा है? ये बन रहा मुंगेर में, वानिकी कॉलेज मुंगेर, मुंगेर जिला है वैसे बिहार में। बिहार सरकार के जल संसाधन विभाग द्वारा विभिन्न परियोजनाओं की जांच के लिए किस ऐप को लॉन्च किया जा रहा? तो ये ऐप हो जाएगा दृष्टि ऐप, दृष्टि ऐप। अब थोड़ा फास्ट करते हैं, जल्दी कंप्लीट करना है। बिहार के किस अभिनेता को दादा साहब फाल्के इंटरनेशनल अवार्ड 2022 के वेब सीरीज में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार दिया गया? मनोज बाजपेयी को, मनोज बाजपेयी। मधुबनी जिले के किस व्यक्ति को मैथिली उपन्यास पंगु के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया? तो ये अभी हम लोग पढ़े थे, ये पंगु के लिए किसे दिया गया है? जगदीश प्रसाद मंडल को, Jagdish Prasad Mandal, option number B. और जगदीश ये जो है वो जगदीश ही नाम याद रखिए, यूजीसी जो है यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन, उसके चेयरमैन भी हैं जगदीश। बिहार का कौन सा क्रिकेटर प्रथम श्रेणी क्रिकेट में तिहरा शतक लगाने वाले दुनिया का पहला खिलाड़ी बन गया? सकीबुल गनी, सकीबुल गनी। बिहार के किस स्थान पर जू सफारी की शुरुआत की गई? जू सफारी की शुरुआत किया गया राजगीर में, राजगीर। बिहार खादी के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? मनोज तिवारी, बिहार खादी के मनोज तिवारी। आगे किस जिले में हाइड्रोपोनिक पद्धति पर आधारित खेती, मतलब बिना मिट्टी का जो खेती होता है उसे हम कहते हैं हाइड्रोपोनिक, हाइड्रोपोनिक बिना मिट्टी का, तो ये हो रहा है भोजपुर में, भोजपुर। बिहार के सारण में राष्ट्रीय राजमार्ग वन पर निर्मित कालूघाट, कालूघाट इंटरमॉडल टर्मिनल की आधारशिला किसने रखी? ये रखा गया सर्बानंद सोनोवाल के द्वारा, सर्बानंद सोनोवाल। बिहार के किस जिले में दुनिया का सबसे ऊंचा रामायण मंदिर विराट रामायण मंदिर का निर्माण किया जा रहा है? विराट रामायण मंदिर ये बन रहा पूर्वी चंपारण, पूर्वी चंपारण। केंद्रीय बजट बाईस तेईस के अनुसार पटना में कितने वंदे भारत ट्रेन की शुरुआत की जाएगी? वंदे भारत ट्रेन यहाँ चलेगा दो, पूरे भारत में चलेगा एक सौ। हाल ही में बिहार के किस व्यक्ति को डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन शिक्षक उत्कृष्टता पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया? प्रोफेसर तुषारिका सिन्हा, प्रोफेसर तुषारिका सिन्हा। बिहार विधानमंडल बिहार विधानमंडल दल के सदस्यों के लिए आयोजित प्रबोधन कार्यक्रम का उद्घाटन किसने किया? प्रबोधन कार्यक्रम ये किया ओम बिरला, ओम बिरला। बिहार कृषि विश्वविद्यालय सबौर द्वारा किस फसल की प्रजाति से संबंधित बीज सबौर फर्स्ट विकसित किया गया? सबौर फर्स्ट ये विकसित किया गया मखाना के लिए, मखाना, ऑप्शन नंबर डी। बिहार के किस जिले में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने श्री कृष्ण सेतु पुल का उद्घाटन किया? श्री कृष्ण सेतु पुल का उद्घाटन किया गया मुंगेर में, मुंगेर। पेपरलेस व्यवस्था के तहत ई ऑफिस प्रणाली लागू करने वाला बिहार का पहला कलेक्ट्रेट संग्रहालय कहाँ बनाया गया? तो ये बना सहरसा में, सहरसा। कृषि नेटवर्क ऐप किस अभिनेता को ब्रांड एम्बेसडर के लिए चुना है? कृषि नेटवर्क ऐप के लिए तो इसके हैं ये पंकज त्रिपाठी, पंकज त्रिपाठी। नीतीश कुमार ने किस जिले में अमर शहीदों की मूर्ति का अनावरण किया? अमर शहीदों की मूर्ति का अनावरण मुंगेर में किया। चौदह से अठारह फरवरी तक पटना रेलवे स्टेशन पर वित्तीय साक्षरता सप्ताह कार्यक्रम का आयोजन किसके द्वारा किया गया? यह हुआ है रिजर्व बैंक के द्वारा, रिजर्व बैंक। बिहार के किस जिले में माता सीता की सबसे ऊंची प्रतिमा स्थापित की जाएगी? ये दो सौ इक्यावन फीट सॉरी दो सौ इक्यावन मीटर ऊंचा होगा। ये होगा सीतामढ़ी में, सीतामढ़ी। बिहार के किस जिले में पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए अर्बन मिथिला हाट का निर्माण किया जा रहा? अर्बन मिथिला हाट इसका निर्माण कर रहा मधुबनी, मधुबनी। इकतीस जनवरी से लेकर 6 फरवरी तक बिहार के किस जिले में आज़ादी का पचहत्तरवां अमृत महोत्सव कार्यक्रम के अंतर्गत श्रमिकों की आय सृजन के विषय पर किसान संगोष्ठी का आयोजन किया गया है? किसान संगोष्ठी हुआ कैमूर, भभुआ में, कैमूर। बिहार सरकार ने किस योजना के तर्ज पर केंद्र सरकार के स्माइल स्मॉल स्माइल स्माइल योजना की शुरुआत करी है? स्माइल योजना कर रहा भृतावृत्ति निवारण कार्यक्रम के लिए, भिक्षावृत्ति निवारण के लिए, जो बच्चे या महिला भीख मांगते हैं उसके लिए, उसको दिक्कत ना हो रहने के लिए, ये सब टाइप का। थारू जनजाति के लिए अलग बटालियन का गठन किस राज्य के द्वारा किया गया? थारू जनजाति के लिए, ये हो रहा बिहार में ही। बिहार के किस जिले में कोसी सफारी की शुरुआत की गई? कोसी सफारी का शुरुआत हुआ है सुपौल में, सुपौल कोसी सफारी। बिहार सरकार के राज्य में सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्योग को बढ़ावा देने के लिए किस संस्था के साथ समझौता किया गया? ये संस्था है सिडबी, सिडबी। पटना के किस अभिनेता व निर्देशक को Dada Saheb Phalke Indian television award से सम्मानित किया गया? दीप श्रेष्ठ को, दीप श्रेष्ठ।
एयरपोर्ट सर्विस क्वालिटी सर्वे के अनुसार विश्व के 200 चुनिंदा हवाई अड्डों में बिहार का कौन सा हवाई अड्डा शामिल किया गया? ये पटना का हवाई अड्डा है, पटना। बिहार की पहली आवासीय स्पोर्ट्स एकेडमी अल्फा का निर्माण किस जिले में किया गया? अल्फा का निर्माण किया गया है पटना में, पटना। पीएम मित्र योजना के तहत बिहार के किस जिले में 1719 एकड़ भूमि पर टेक्सटाइल पार्क का निर्माण किया जाएगा? 1719 एकड़ भूमि पर टेक्सटाइल का निर्माण किया जाएगा, ये होगा पश्चिमी चंपारण, पश्चिमी चंपारण। बिहार विकास मिशन द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार शहरों में नल जल कनेक्शन देने के मामले में किस जिले को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है? विकास मिशन द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार शहरों में नल जल कनेक्शन देने के मामले में आ, किस जिले को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ? ये हुआ है जहानाबाद, जहानाबाद। जारी रिपोर्ट के अनुसार ग्रामीण क्षेत्रों में नल जल कलेक्शन देने के मामले में किस जिले को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है नल जल कनेक्शन के लिए? तो ये है Banka, Banka option number C. Bihar के किस जिले में देश का सबसे बड़ा फूड पार्क बनाया जाएगा? सबसे बड़ा फूड पार्क होगा मुजफ्फरपुर, मुजफ्फरपुर। महिला स्वाभिमान बल का मुख्यालय कहाँ स्थापित किया जाएगा? महिला स्वाभिमान बल का मुख्यालय ये होगा वाल्मीकि नगर में, वाल्मीकि नगर। बिहार के किस जिले में साहित्य अकादमी में रोगोपचार योग केंद्र की स्थापना की जाएगी? रोगोपचार योग केंद्र इसकी स्थापना की जाएगी पटना में, पटना। बिहार के प्रसिद्ध मैथिली साहित्यकार लिली रे का निधन हो गया, उन्हें किस उपन्यास के लिए उन्नीस सौ बेरासी में साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया है? तो ये हुआ मरीचिका के लिए, मरीचिका। बिहार के किस जिले में स्थित धार्मिक स्थल पुनौरा धाम को पर्यटन मंत्रालय के प्रसाद योजना में शामिल किया गया? पुनौरा धाम के पर्यटन मंत्रालय की प्रसाद योजना इसमें शामिल किया गया सीतामढ़ी को, सीतामढ़ी। बिहार सरकार ने सोलर रूफटॉप योजना के तहत सोलर प्लेट लगाने के लिए उपभोक्ताओं को कितने प्रतिशत सब्सिडी देने की घोषणा की है? तो ये सब्सिडी मिलेगा चालीस प्रतिशत, चालीस प्रतिशत। निम्नलिखित में से कौन सा न्यायालय यूट्यूब पर मुकदमे की सुनवाई करने वाला देश का पांचवा न्यायालय होगा? ये पांचवा न्यायालय बना है पटना उच्च न्यायालय, पटना उच्च न्यायालय। पहला शुरू हुआ ये ये गुजरात में, गुजरात। और साथ ही वो क्या किया है, एक न्यायी घंटी, न्यायी घड़ी होता है ना, हाँ, न्यायी घड़ी भी शुरू किया है। हाल ही में बिहार के किस व्यक्ति को बार काउंसिलिंग ऑफ इंडिया यानी बीसीआई का चेयरमैन नियुक्त किया गया है? बीसीआई का चेयरमैन है मनन कुमार मिश्रा, मनन कुमार मिश्रा। बिहार उद्यमिता सम्मेलन 2021 के दौरान किसे बिहार विभूति सम्मान से सम्मानित किया गया? बिहार विभूति सम्मान दिया गया है रोहित कुमार को, रोहित कुमार। बिहार के किस जिले में, बिहार के किस जिले में बिहार के स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने होमी भाभा कैंसर अस्पताल और अनुसंधान केंद्र का उद्घाटन किया है? ये किया गया मुजफ्फरपुर में, मुजफ्फरपुर।
बिहार के किस क्रिकेटर को मुंबई इंडियंस में सबसे महंगे खिलाड़ी के रूप में खरीदा गया? मुंबई इंडियंस के सबसे महंगे खिलाड़ी बने ईशान किशन। ईशान किशन। बिहार के जैविक मिशन के तहत किस जिले के कृषि कार्यालय परिसर में जैविक सब्जियों का आउटलेट खोला गया? जैविक सब्जियों का आउटलेट ये खोला गया पटना में। पटना। बिहार के किस जिले में मिथिला चित्रकला संस्थान और मिथिला ललित संग्रहालय कला भवन का निर्माण किया गया है? तो ये मधुबनी में हुआ, मधुबनी। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के प्रधान सचिव किसे नियुक्त किया गया है? ये है डॉक्टर एस सिद्धार्थ। और प्रधानमंत्री के कौन है प्रधान सचिव? प्रधानमंत्री के हैं एक तो जो वो है वो तो है अमित खरे, और जो प्रधान सचिव है उनका पी के मिश्रा है। बिहार के तिवाले नदी को पुनर्जीवित करने की योजना बनाई जा रही है, यह किसकी सहायक नदी है? यह सहायक नदी है कोसी की, कोसी। वनावरण के प्रतिशत की दृष्टि से बिहार में निम्नलिखित जिला में सही अवरोही क्रम में लगने, बढ़ते से घटते क्रम में, मतलब पहले बड़ा होगा फिर उसे छोटा छोटा, तो उसमें कैमूर, फिर जमुई, नवादा, मुंगेर। कैमूर, जमुई, नवादा, मुंगेर। आत्मनिर्भर बिहार के सात सात निश्चय टू जीरो ये दो हज़ार बीस से पच्चीस के अंतर्गत वित्तीय वर्ष 2021-22 में विभिन्न विभाग, विभागों में कुल कितना बजट का प्रावधान किया गया है? पाँच हज़ार करोड़, पाँच हज़ार करोड़। बिहार आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 के अनुसार वर्ष 2019-20 में प्रति व्यक्ति सकल जिला घरेलू उत्पाद के संबंध में बिहार का कौन सा जिला शीर्ष पर था? बिहार का इसमें मुझे पटना जो था वो शीर्ष पर था, पटना। बिहार का पहला मॉडल फ्लोरिकल्चर सेंटर कहाँ स्थापित किया जाएगा? बिहार शरीफ में, बिहार शरीफ। केंद्रीय जल शक्ति मंत्रालय द्वारा घोषित राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2020 में पूर्व क्षेत्र में बिहार के पूर्वी क्षेत्र में बिहार के किस जिले को सर्वश्रेष्ठ जिला का पुरस्कार दिया गया? पूर्वी चंपारण, पूर्वी चंपारण। बिहार के पूर्व बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री हरिनारायण सिंह का निधन हो गया। उनके संबंध में कौन सा कथन यहाँ पे सही है? तो सारे कथन हरिनारायण सिंह के बारे में सही है। उनका संबंध राष्ट्रीय जनता दल से था। वह 1985 से लेकर 1990 तक जगदीशपुर के विधायक और मंत्री रहे। उन्हें वित्त राज्य ना मंत्री बनाया गया था, उन्हें वित्त राज्य मंत्री नहीं बनाया गया था, ठीक ना। तो उनके बारे में सब कुछ सही है। हरिनारायण सिंह काफ़ी इंपॉर्टेंट है इस बार के एग्जाम के लिए, क्योंकि उनकी सरकार भी है अभी। बिहार के नए मुख्य सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? बिहार के मुख्य सचिव हैं आमिर सुबहानी, आमिर सुबहानी। बिहार शिक्षा परियोजना के द्वारा जारी निर्देशों के अनुसार उच्च विद्यालय की छात्राएं किस अखबार का प्रकाशन करेगी? ये कौन सा अखबार होगा? दीवार अखबार, दीवार अखबार। बिहार का तीसरा राष्ट्रीय खाद्य तकनीक उद्यमिता एवं प्रबंधन संस्थान किस राज्य में खोला गया है? बिहार में, बिहार।
एक दशमलव छः मेगावाट क्षमता वाला बिहार का पहला फ्लोटिंग सोलर प्लांट किस जिले में स्थापित किया जाएगा? एक पॉइंट छः मेगावाट का, यह है दरभंगा में। जब ये फ्लोटिंग वाला आए तो दरभंगा टिक कर लेना है। हैदराबाद में आयोजित पांचवी अंतर्राष्ट्रीय सस्य विज्ञान कांग्रेस में सस्य विज्ञान का फेलो पुरस्कार किसे प्रदान किया गया? डॉक्टर अनिल कुमार। डॉक्टर अनिल कुमार। वाल्मीकि नगर जहाँ पे टाइगर रिजर्व है, ये किस जिले में बनाया जा रहा है? अच्छा, वाल्मीकि नगर जो है भारत का पहला है, दूसरा टाइगर रिजर्व बन रहा है कैमूर टाइगर रिजर्व, तो ये कहाँ बन रहा है? कैमूर में ही, ऑप्शन नंबर डी। महिलाओं को सस्ती दरों पर इलेक्ट्रॉनिक दो पहिया वाहन खरीदने के लिए निम्नलिखित में से किस बैंक द्वारा ई नारी शक्ति ऋण योजना की शुरुआत की गई? ई नारी शक्ति ऋण योजना ये शुरू किया है दक्षिण ग्रामीण बैंक, दक्षिण बिहार ग्रामीण बैंक। राज्य सरकार के ग्रामीण विकास विभाग के तहत चल रहे किस योजना को स्कॉच संस्थान ने वित्तीय वर्ष 2021-22 के लिए रजत पुरस्कार प्रदान किया है? यह है मुख्यमंत्री ग्राम संपर्क योजना। मुख्यमंत्री ग्राम संपर्क योजना। बिहार में इको टूरिज्म के तहत क्रिय बिहार में इको टूरिज्म के तहत कितने पर्यटन स्थल विकसित किए गए हैं? यह है आठ, आठ पर्यटन स्थल। बिहार का पहला बोम्पू गार्डन कहाँ बनाया जाएगा? बिहार का Bamboo garden Mahabodhi convention centre परिसर बोधगया में बनाया जाएगा। बिहार के वैशाली जिले में बिहार के वैशाली जिले के प्रमोद भगत को किस राज्य के कोटे से पद्मश्री 2022 सम्मान दिया गया? प्रमोद भगत को पद्मश्री मिला, इनको मिला उत्तर प्रदेश से, उत्तर प्रदेश कोटे से। सॉरी, ओडिशा के थे I think, Pramod भगत थे ओडिशा, ओडिशा, ऑप्शन नंबर बी यहाँ सही है। बिहार के किस जिले के ट्रांसजेंडर रेशमा प्रसाद का स्टार्टअप नाच बाजा डॉट कॉम, नाच बाजा डॉट कॉम को स्टार्टअप बिहार प्रोग्राम के तहत शामिल किया गया है? तो ये पटना का, पटना। नवंबर 2021 में प्रदर्शन के आधार पर देश भर में आकांक्षी जिले की रैंकिंग नीति के जो नीति आयोग है उसके द्वारा जारी की गई, उसमें पहले स्थान पर बिहार के किस जिले को प्राप्त हुआ? तो खगड़िया को, खगड़िया। गणतंत्र दिवस 2022 को गांधी मैदान में आयोजित समारोह में प्रस्तुत आठ झांकियों में किस झांकी को पहला स्थान प्राप्त हुआ? आठ झांकी था, उसमें से पहला स्थान किसे मिला? बिहार शिक्षा परियोजना परिषद को, बिहार शिक्षा परियोजना परिषद, ये गांधी मैदान का बात था। मैथिली भाषा में अंशु बनी पसरी जायब, अंशु बनी पसरे जायब, इसके लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला 2021 का। यह है अमित मिश्र, अमित मिश्र। बनारस के तर्ज पर बिहार के किस जिले में तैरता हुआ सीएनजी स्टेशन स्थापित किया जाएगा? सीएनजी स्टेशन बनेगा पटना में, पटना।
कोरोना काल में स्वास्थ्य के क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य के लिए निम्नलिखित में से किसे बिहार श्री सम्मान प्रदान किया गया? बिहार श्री सम्मान मिला डॉक्टर मुकुंद कुमार सिंह को। डॉक्टर मुकुंद कुमार सिंह। बिहार के पिछड़े वर्ग आयोग के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? बिहार राज्य के पिछड़े वर्ग आयोग के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? न्यायमूर्ति संजय कुमार को। न्यायमूर्ति संजय कुमार। उपन्यास है मैला आंचल। मैला आंचल जापानी भाषा के दोरोना सुनो ये मेला पल्लू है नामक प्रकाशित किया गया। इसके लेखक कौन है? फणीश्वर नाथ रेणु। फणीश्वर नाथ रेणु। किस राज्य का विधान परिषद देश का पहला डिजिटल सदन बन गया? किस राज्य का पहला, ये जब विधान परिषद की बात आए तो ये किस राज्य का हो गया? बिहार का। बिहार। हालांकि मैं सोच रहा था किसी ऐसा जहां पे विधान परिषद ना हो, पर ऐसा था ही नहीं। आगे देखिए, और विधानसभा अगर डिजिटल पूछे तो तेलंगाना है, तेलंगाना, सॉरी ओहो मैं क्या कर देता हूँ, नागालैंड है, नागालैंड। और अगर पूछ दे ऑनलाइन बजट कौन सा राज्य पेश किया तो होता है उत्तर प्रदेश। और वहीं कागज पेपरलेस कंट्री तो वो है दुबई। तो सबको अलग अलग याद रखना है। बिहार के पहले खाद्य प्रसंस्करण कार्यालय का उद्घाटन केंद्रीय खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्री श्री पशुपति कुमार पारस द्वारा किस जिले में किया गया? यह हुआ पटना में, पटना। मनिहारी नगर के कन्या मध्य विद्यालय के प्रधानाध्यापक को एजुकेशन आइकन अवार्ड से सम्मानित किया गया। उनका नाम क्या है? विनोद कुमार। विनोद कुमार। किस जिले के गांधी मैदान में नेशनल हैंडलूम एक्सपो मेला का आयोजन किया गया? इसका उद्घाटन बिहार विधान परिषद के सभापति अवधेश नारायण ने किया। ये किया पटना में, पटना। बिहार विधानसभा चुनाव 2020 के नतीजों के संबंध में कौन सही सुमेलित है? तो यहाँ पे सारे सही है। 2022 के, 2020 के रिगार्डिंग जनता दल यू को 43 सीट, सबसे अधिक मिला था राष्ट्रीय जनता दल को 75, भारतीय जनता पार्टी को 74, कांग्रेस को 19 सीट मिला था। बिहार के किस जिले में स्थित हल्दिया जलप्रपात, कटोना पहाड़ी, नरोदह जलप्रपात आदि को इको टूरिज्म के रूप में विकसित किया है? इको टूरिज्म जमुई को, जमुई। सुशासन दिवस के अवसर पर गृह मंत्रालय द्वारा सुशासन सूचकांक जारी किया गया। इसमें ग्रुप बी में बिहार को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? छठा स्थान, छठा। केंद्रीय गृह मंत्रालय द्वारा जारी सुशासन सूचकांक 2021 10 सूचकांकों पर आधारित है, जिसमें सार्वजनिक अवसंरचना, औद्योगिक क्षेत्र में बिहार का कौन सा स्थान प्राप्त हुआ? पहला स्थान, पहला। पटना मेट्रो के निर्माण के लिए यूरोपियन यूनियन, एशियाई विकास बैंक और जापान सरकार की एजेंसी जाइका कितने करोड़ रुपया खर्च करने के लिए तैयार है? 8000 करोड़, 8000 करोड़। बिहार विधानसभा के द्वारा तकनीकी सेवा आयोग संशोधन विधेयक पारित किया गया। इसके तहत इस आयोग के अध्यक्ष के कार्यकाल, अध्यक्ष का जो कार्यकाल है वो कितना निर्धारित किया गया? 3 वर्ष और अधिकतम 70 वर्ष, 3 वर्ष और अधिकतम 70 वर्ष।
संस्थान बीडी गुड प्रोफेशनल एसोसिएशन द्वारा निम्नलिखित में से किसे युवा वैज्ञानिक पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया? युवा वैज्ञानिक पुरस्कार 2021 ओम प्रकाश ओम प्रकाश गुजेला को। निम्नलिखित में से किस फसल की खेती पर राज्य सरकार द्वारा 50 प्रतिशत अनुदान दिया जाएगा? 50 प्रतिशत अनुदान दिया जाएगा सभी के लिए, प्याज, चाय, रजनीगंधा, सहजन के लिए। जल जीवन हरियाली योजना के तहत बिहार के किस जिले में स्थित धनौती नदी से गाद हटाकर उसे पुनर्जीवित किया जा रहा है या किया जाएगा? तो ये हो रहा पूर्वी चंपारण में, पूर्वी चंपारण। नीति आयोग एवं स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय द्वारा जारी national family health survey report के संबंध में यहाँ पे कौन सा कथन सही दिया गया है? तो यहाँ पे सारे कथन सही है कि प्रजनन के मामले में बिहार जो है वो पहले स्थान पे है, जहाँ पे टी आर एफ थ्री है। रिपोर्ट के अनुसार उन्नीस से इक्कीस में प्रजनन जो है वो टू पॉइंट टू से घटकर टू हुआ है और उन्नीस से इक्कीस में एक हज़ार पुरुष पे एक हज़ार नब्बे महिलाएं हैं, जो कि अधिक है। देखिए ओवरऑल जितना भी हम तीसरा सेट हमारा ये चल रहा है और इसमें जो प्रश्न है उसमें हम कह सकते हैं दो से तीन प्रश्न ही इंपॉर्टेंट है। अगर समय कम है, आप लोगों ने सब कुछ पढ़ लिया है तब तो इसको पूरा देखिए, नहीं तो अगर सी डी पी ओ की तैयारी कर रहे हैं तब पूरा देख लीजिए, नहीं तो जो इसमें बजट कट है या कुछ मोटा मोटा करंट अफेयर है ना, वो आपको जो नौ सौ कंप्लीट किया गया उसमें है ऑलरेडी, ठीक है ना। तो हालांकि हम शुरू किए हैं तो कम से कम पाँच सेट कंप्लीट कर देते हैं, क्योंकि ये जितना पढ़ के बहुत अधिक हेल्पफुल नहीं होने वाला, ठीक है ना। तो फिर भी मतलब हम इसको कंप्लीट करेंगे ही। अगर आप सब कुछ पढ़ लिए हैं तब इसको पूरा देख लीजिए, नहीं तो बजट को इससे अच्छा रिवाइज कर लीजिए अच्छे से, वो सब कंप्लीट कर लीजिए। ओके, आगे प्रश्न पे आते हैं। अभिनेता मनोज बाजपेयी के जीवन पर आधारित कुछ पाने की जिद मनोज बाजपेयी पुस्तक के लेखक कौन है? ये हैं पीयूष पांडे। पीयूष पांडे। निम्नलिखित में से किस राज्य में होम आइसोलेशन में रह रहे कोरोना संक्रमित मरीजों को स्वास्थ्य विभाग द्वारा डाक विभाग के सहयोग से घर पर कोरोना के इलाज की जरूरी दवाएं कौन भेज रहा है? तो ये भेज रहा बिहार। बिहार, क्योंकि आप question bank देखना, बिहार का जो करंट अफेयर है ना वो मुश्किल से एक से दो आता है एक सौ पचास प्रश्न में, तो क्या इंपॉर्टेंट है आपको खुद समझना चाहिए, ठीक ना। Let's empires Bihar या एल आई वी की शुरुआत किस उद्देश्य से की गई है? Let's aspire Bihar या एल आई वी की शुरुआत किस उद्देश्य से किया गया है? यह उद्यमिता को बढ़ावा देने के लिए, उद्यमिता को बढ़ावा देने के लिए। बिहार के कानून व्यवस्था को और बेहतर करने व जरूरत के समय आम लोगों की मदद करने के लिए गृह विभाग ने किस ऐप को विकसित किया है? ये ऐप है गृह दर्शन। गृह दर्शन। छात्राओं को सैनिटरी नैपकिन खरीदने हेतु तीन सौ रुपये की आर्थिक सहायता प्रदान करने के लिए किस राज्य सरकार द्वारा मुख्यमंत्री किशोरी स्वास्थ्य योजना की शुरुआत की गई? मुख्यमंत्री किशोरी स्वास्थ्य योजना है बिहार का। बिहार। बिहार राज्य सरकार की घोषणा के अनुसार ताड़ी के बदले नीरा का व्यवसाय करने के लिए सतत जीविका उपार्जन योजना के लिए कितने रुपया आर्थिक सहायता दी जाएगी? ये होगा एक लाख करोड़, एक लाख रुपया।
कृपान से घायल हुए तख्त श्री हरि मंदिर हरि मंदिर जी पटना साहिब के मुख्य ग्रंथी का निधन हो गया। उनका नाम क्या था? इनका नाम था भाई राजेंद्र सिंह। भाई राजेंद्र सिंह। किस राज्य सरकार द्वारा नौ जिले में चलाए जा रहे महादलित महादलित, दलित एवं अल्पसंख्यक व अति पिछड़ा वर्ग अक्षर आंचल योजना के तहत कोई बच्चा पीछे नहीं रही, माता भी छूटे ना रहे, यह किस मतलब सभी जिला में लागू किया गया? तो ये मेनली किस राज्य में किया गया? बिहार में किया गया, बिहार। निम्नलिखित में से कौन सा कथन यहाँ पे सही दिया गया है? पहला है, बिहार के अर्थशास्त्री एवं एशियन डेवलपमेंट रिसर्च इंस्टीट्यूट के संस्थापक डॉक्टर सेवाल गुप्ता को मरणोपरांत शिक्षा के क्षेत्र में पद्मश्री दिया गया, सही है ये। और चिकित्सा के क्षेत्र में सराहनीय कार्य के लिए डॉक्टर दिलीप कुमार सिंह को भी पद्मश्री दिया गया इक्कीस में। तो यहाँ पे दोनों कथन सही था। भारत वन स्थिति रिपोर्ट 21 के अनुसार बिहार में वृक्षावन का क्षेत्र कितना है? वृक्षावन है तेईस सौ इकतालीस वर्ग किलोमीटर, यानी seven point zero seven percent है, परसेंट याद रखिए, चौरानवे हज़ार दो सौ, सॉरी दो सौ नहीं है लेकिन लास्ट में तिरसठ है, पाँच सौ तिरसठ I think. तो इतना क्षेत्रफल है बिहार का, उसका सात परसेंट निकाल दीजिए तो I think इतना निकल जाएगा। आगे देखिए, बिहार बजट के अनुसार वित्तीय वर्ष राज्य का कुल राजस्व व्यय कितना प्रतिशत अनुमानित है? तो यह अनुमानित है अस्सी दशमलव चार सात प्रतिशत, अस्सी दशमलव चार सात प्रतिशत। कहाँ चला गया? बिहार आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 के अनुसार 2021 में राज्य में सकल घरेलू उत्पाद में तृतीयक क्षेत्र का हिस्सा कितना है? इकसठ दशमलव दो प्रतिशत। बिहार आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 के अनुसार 2020-21 में बिहार का निवल राज्य घरेलू अनुपात 2011-12 में स्थिर मूल्य का कितना है? पाँच सौ छियासठ दशमलव चार सात हजार करोड़। बिहार आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 के अनुसार 2020-21 में राज्य में 11-12 के स्थिर मूल्य का प्रति व्यक्ति सकल राज्य घरेलू उत्पाद कितना था? यह था चौंतीस हजार तीन सौ चौदह रुपया। पटियाल पटियाला में आयोजित चौंसठवां राष्ट्रीय शूटिंग चैंपियनशिप में बिहार की श्रेयसी सिंह, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, श्रेयसी सिंह को स्वर्ण पदक मिला। ये किस, अच्छा किस क्षेत्र से उतना नहीं डिबेट पूछेगा, तो ये है जमुई से, जमुई। तीन दिसंबर 2021 को देशरत्न डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की कौन सी जयंती मनाई गई? एक सौ सैंतीसवीं, एक सौ सैंतीसवीं। बिहार में पंचायत चुनाव कुल कितने चरण में हुआ? ये हुआ ग्यारह चरण में, ग्यारह चरण। बिहार के पंचायत चुनाव 2021 में कितना प्रतिशत जो है वो मत हुआ था? इकसठ दशमलव एक तीन परसेंट। बिहार सरकार ने कब तक राज्य के सभी घरों को स्मार्ट प्रीपेड मीटर लगाने की घोषणा की है? मार्च 2025 तक। और ये भारत का पहला राज्य है जो मीटर लगाएगा इस टाइप का। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार द्वारा राज्य में नशा मुक्त बाल विवाह उन्मूलन एवं दहेज प्रथा उन्मूलन के लिए समाज सुधार अभियान की शुरुआत की गई। इस संबंध में कौन सा कथन यहाँ पे सही दिया गया है? तो सारे कथन सही है कि यह यात्रा 22 मार्च से 15 जनवरी तक चला था, 22 दिसंबर से 15 जनवरी तक मोतिहारी में किया गया है ये, और समाप्त हुआ पटना में।
बिहार के किस जिले में सात सौ छियासी करोड़ की लागत से कोटेश्वर नाथ मंदिर का शिलान्यास किया गया? कोटेश्वर नाथ मंदिर, ये हुआ गया में, गया। इंडियन मेडिकल एसोसिएशन के छियानवे नंबर का राष्ट्रीय अधिवेशन कहाँ घोषित किया गया? पटना में। 21 दिसंबर को राज्य कैबिनेट की बैठक का आयोजन किया गया वाल्मीकि नगर में। वाल्मीकि नगर। राज्य में चलाया जा रहा सांस कार्यक्रम किससे संबंधित है? कार्यक्रम सांस कार्यक्रम है निमोनिया से नवजात एवं बच्चों की हानि से जो मृत्यु होता है उसको जागरूक करने के लिए सांस। स्वच्छ भारत मिशन शहरी के तहत बिहार के किस शहर को बिहार का पहला कचरा मुक्त शहर घोषित किया गया? कचरा मुक्त, ये हुआ सुपौल। सुपौल सुपौल तो मैं परसों ही गया था, ऐसा तो कुछ खा नहीं। स्वच्छ भारत मिशन के तहत भारत के किस शहर को बिहार का पहला कचरा मुक्त शहर घोषित किया गया? सुपौल। गुड। निम्नलिखित में से किस राज्य के सभी सरकारी अस्पतालों के कैंटीन में दीदी की रसोई कार्यक्रम चलाया गया? दीदी की रसोई कार्यक्रम बिहार। बिहार, ओहो, दीदी की रसोई कार्यक्रम बिहार हो गया। कोरोना सहित अन्य प्रकार के वायरस के जीनोम सीक्वेंसिंग के लिए राज्य का पहला लैब कहाँ बनाया गया? IGIMS Patna. IGIMS Patna. संसद द्वारा राष्ट्रीय औषधि शिक्षा एवं अनुसंधान संस्थान विधेयक 2021 को मंजूरी दी गई, जिसके तहत बिहार के किस फर्म संस्थान को राष्ट्रीय महत्व का दर्जा दिया गया? हाजीपुर औषधि शिक्षा और शोध संस्थान, हाजीपुर। किस राज्य सरकार ने अपने पंचायत चुनाव में बिहार पंचायत चुनाव की तकनीक का उपयोग करने का निर्णय लिया है? ये लिया गया तेलंगाना। तेलंगाना। शिक्षा के क्षेत्र में बदलाव के आधार पर नीति आयोग द्वारा चैंपियंस ऑफ चेंज की डेल्टा रैंकिंग जारी की गई है। इसके संबंध में कौन सा कथन यहाँ पे सही दिया गया है? तो सारे कथन सही है कि इस रैंकिंग में शीर्ष पाँच जिलों में बिहार के मुजफ्फरपुर, औरंगाबाद, बांका, शेखपुरा जिला शामिल है। इस रैंकिंग में झारखंड के दुमका जिले को पहला स्थान मिला और साथ ही मुजफ्फरपुर जिले को देश में दूसरा स्थान प्राप्त हुआ। सारा कथन यहाँ पे सही था। इलेक्ट्रॉनिक वाहनों की बिक्री के मामले में राज्यों और केंद्रशासित प्रदेश में बिहार का स्थान कौन सा है? इलेक्ट्रिक वाहनों की बिक्री के मामले में चौथे नंबर पे है। लोहिया स्वच्छ बिहार अभियान के तहत राज्य का पहला टॉयलेट क्लिनिक कहाँ खुला? मुजफ्फरपुर, कुढ़नी में, मुजफ्फरपुर। जल जीवन हरियाली मिशन के तहत हरियाली को बढ़ाने के लिए रैंकिंग में किस जिले को शीर्ष स्थान प्राप्त हुआ है? गया को। प्रधानमंत्री ग्रामीण डिजिटल साक्षरता अभियान के तहत बिहार का कौन सा जिला पहले स्थान पर रहा? बिहार का मधुबनी जिला पहले स्थान पर रहा डिजिटल साक्षरता अभियान में। नालंदा अंतर्राष्ट्रीय विश्वविद्यालय को किस देश की संस्था European Society for Quality Research में क्वालिटी अचीवमेंट अवार्ड 2021 से सम्मानित किया गया? हाँ, ये हुआ स्विट्जरलैंड। स्विट्जरलैंड। बिहार में 11 से 13 दिसंबर को तीन एक दिवसीय आयुर्वेद पर्व सम्मेलन का आयोजन किया गया। इसमें मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को भी शामिल किया गया। राजगीर में, राजगीर। स्मार्ट सिटी चैलेंज और FSSAI की संयुक्त पहल पर इट स्मार्ट सिटी चैलेंज में बिहार के किस शहर को शीर्ष 20 शहरों में शामिल किया गया है? तो यह है पटना। पटना। बिहार राज्य के शिक्षा मंत्री ने ग्यारहवीं से बारहवीं के बच्चों के सभी विषय को डॉट क्लियर करने के लिए एक ऐप लॉन्च किया। उसका नाम क्या हुआ? फिलो ऐप। फिलो ऐप। किस तिथि से राज्य में एकल उपयोग के प्लास्टिक के निर्माण पर आयात, भंडारण, वितरण, बिक्री और उपयोग पर पूर्ण रूप से रोक लगाया गया है? एक जुलाई 2022 से। एक जुलाई 2022। आधारभूत, आधारभूत साक्षरता और गणना सूचकांक के संबंध में कौन सा कथन यहाँ पे सही दिया गया है? तो सारे कथन सही हैं कि बड़े राज्य की श्रेणी में पश्चिम बंगाल शीर्ष पर है, बड़े राज्य की श्रेणी में बिहार को अंतिम स्थान मिला है और छोटे राज्य की श्रेणी में केरल टॉप पे है और झारखंड अंतिम स्थान पे है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार द्वारा बिहार के किस जिले में तीन सॉरी सात सौ दस करोड़ की लागत से कमला नदी पर बैराज का निर्माण शुभारंभ किया गया? तो ये कहाँ शुरू हुआ है? मधुबनी में। मधुबनी। बिहार के किस जिले में कुशहर पंचायत में चुनाव जीतने वाली अनुष्का कुमारी सबसे कम उम्र की मुखिया बनने वाली बिहार की पहली उम्मीदवार बनी है? शिवहर। शिवहर। बिहार के किस शहर में मेसर्स वरुण बेवरेज लिमिटेड द्वारा कार्बोनेट सॉफ्ट ड्रिंक प्लांट की स्थापना कहाँ की जाएगी? बरौनी बेगूसराय। बरौनी बेगूसराय। बिहार के किस भवन संरचना को A I A Japan architecture award 2021 प्रदान किया? तो ये बिहार संग्रहालय, बिहार संग्रहालय को। अपराधियों का लेखा जोखा रखने के लिए किस राज्य सरकार की पुलिस द्वारा चक्र ऐप को लॉन्च किया गया? ये चक्र ऐप है बिहार का। बिहार। बिहार पुलिस द्वारा राज्य में गंभीर अपराध के आरोपियों की गिरफ्तारी और शराबबंदी की कार्रवाई के लिए एक विशेष अभियान चला। इसका नाम क्या है? ऑपरेशन प्रहार। ऑपरेशन प्रहार। नीति आयोग द्वारा चौथी स्वास्थ्य सूचकांक 2021 में 19 राज्यों में बिहार का स्थान कौन सा रहा? अठारहवां। बिहार में इथेनॉल की पहली फैक्ट्री की शुरुआत किस जिले में की गई जहां एशिया में सबसे ज़्यादा इथेनॉल का उत्पादन होगा? तो ये शुरू किया गया है भोजपुर में। भोजपुर। स्वैच्छिक रक्तदाता स्मार्ट कार्ड का शुभारंभ करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा बना है? बिहार। बिहार राज्य के पैटर्न पर निम्नलिखित में से किस राज्य में भूमि सर्वेक्षण किया जाएगा? तो ये होगा आंध्र प्रदेश में। आंध्र प्रदेश भूमि सर्वेक्षण। बिहार का कौन सा जिला गोविंद भोग चावल के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? गोविंद भोग चावल के लिए कैमूर। कैमूर। निम्नलिखित में से किस राज्य सरकार ने 90 वर्ष के बाद पुनः जाति आधारित जनगणना कराने की घोषणा की? अच्छा, घोषणा कर भी दिया ये, वाह। बिहार, ऑप्शन नंबर डी। बिहार के किस जिले में प्राथमिक विद्यालय मोक्षटा में नटखट साइंस लैब खोली गई है? नटखट साइंस लैब खोली गई है, ये होगा भागलपुर। भागलपुर। केंद्र सरकार की सूक्ष्म लघु और मध्यम स्फूर्ति योजना के अंतर्गत देश का सबसे बड़ा जूट और नेचुरल फाइबर पार्क किस जिले में स्थापित किया जाएगा? तो ये होगा पूर्णिया में। पूर्णिया। बिहार के किस जिले में स्थित राजकीय मध्य विद्यालय डिहुरी में चिल्ड्रेन बैंक खोला जाएगा? चिल्ड्रेन बैंक खोला जाएगा गया में। गया। मधुबनी जिले के शाम्स आलम को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद द्वारा राष्ट्रीय स्तर पर बेस्ट स्पोर्ट्स पर्सन का अवार्ड दिया गया। आ, उसका संबंध किस खेल से है? इसका संबंध है पैरा तैराकी से, पैरा तैराकी। बिहार में सुरक्षित यात्रा के लिए सड़कों से जुड़े मामलों पर शोध के लिए सड़क अनुसंधान केंद्र का निर्माण कहाँ किया जा रहा है? मोकामा पटना, मोकामा पटना। बिहार सरकार के किस मंत्रालय द्वारा चल रही योजनाओं से संबंधित शिकायत दर्ज करने के लिए ई निश्चय पोर्टल लॉन्च किया गया? ई निश्चय पोर्टल है पंचायती राज मंत्रालय का, पंचायती राज मंत्रालय। बिहार के किन जिलों को कालाजार मुक्त होने के कारण केंद्र सरकार द्वारा आठ आठ लाख रुपए का पुरस्कार दिया गया? तो मुजफ्फरपुर गोपालगंज, मुजफ्फरपुर गोपालगंज।